के साथ एक पति अपने पत्नी के साथ आपत्तिजनक वीडियो कैसे बना सकता
और जब हम उनसे बात करना छोड़ दिए तो वो हमको भेजते थे और बोलते थे तुमको हम बदनाम कर देंगे ये वीडियो वायरल कर देंगे।
सोशल मीडिया पे एक लगातार वीडियो वायरल हो रहा है। पति का यह कहना है कि पत्नी हमारी टीचर बनते ही हमको धोखा दे दिए। कहाँ तक सच्चाई है, आइए उनकी पत्नी से बातचीत करने का हम प्रयास करेंगे। यही वो देख सकते हैं पत्नी है और पत्नी जो है बीपीएससी पास करके टीचर बनी और पति का लगातार यही कहना है कि हमको धोखा दे दिए। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम अनुप्रिया है।
क्या हुआ है आपके साथ?
मेरा हस्बैंड हमको मारा भी है शनिवार को।
थोड़ा आवाज में। हम्म,
मेरा हस्बैंड हमको मारपीट किया शनिवार को स्कूल से आने के दरमियान।
हम्म, हम्म,
वो हम केस किए हुए हैं ना वही बोल रहा उठाने के लिए। फुल फैमिली स्कूटी से आ रहे थे रोक के उसके बाद मारपीट किया है।
हम्म। अच्छा एक बात बताइए, कितना दिन शादी का हुआ है?
मेरे शादी को नौ मंथ हुआ है।
नौ महीना।
हाँ।
अच्छा, नौ महीना शादी का हुआ, उस समय आपका पति आपके साथ गलत व्यवहार करते थे, किस तरह कैसे करते थे आपके साथ?
शादी के तीसरे दिन से दारू पी के मारपीट बार बार मना करने पर भी नहीं सुने।
हम्म,
फुल फैमिली मेरी ननद और मेरी मेरे जो है ना भैंसुर उनका नाम है एक राजू एक का नाम है राम लगन दास।
हम्म, हम्म,
मेरे ससुर जी शिवू और अनिल हस्बैंड ये सब मिल के हमको मारपीट करता है ससुराल में।
हम्म।
उसी दरमियान मेरा दो महीना का बच्चा भी खराब हो गया।
अच्छा एक बात बताइए, आप जब शादी कर रहे थे उस समय आप टीचर थे?
नहीं हम उस समय टीचर नहीं थे हम बीपीएससी का क्लास कर रहे थे।
हम्म। अभी वर्तमान में आप टीचर हैं?
अब टीचर वर्तमान में अभी हम सलखुआ में टीचर हैं।
अच्छा अच्छा, अभी आपके पति जो है आप पे आरोप लगा रहे हैं कि टीचर बनते ही हमको धोखा दे दिए, हमारी पत्नी जो है किसी के साथ अफेयर भी चल रहा है।
ऐसा कुछ नहीं है हम टीचर बनने से पहले से हम लोगों में बातचीत नहीं हो रही है।
हम्म,
तकरीबन सितंबर से ही सब कुछ बंद है बातचीत सब उनसे हमको कोई बातचीत नहीं हो रही है। जब बहुत ज़्यादा मारपीट होने लगा बहुत ज़्यादा हम अपने फैमिली में बार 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 बोले पाँच बार छः बार पंचायती हुआ समाज में समाज उनको समझाया पर वो किसी का भी बात नहीं सुना।
हम्म,
उसके बाद हम उनसे अलग रहने लगे अपने मायके में रहने लगे।
अच्छा अभी आप क्या चाहते हैं?
अभी हम चाहते हैं कि उस उसके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए क्योंकि वो एक टीचर का छवि खराब कर रहा है और सबसे ज़्यादा एक भाई बहन के रिश्ता को कलंकित कर रहा है सबसे ज़्यादा हर एक रिश्ता को कलंकित कर रहा है।
हम्म, हम्म,
उसकी नज़र में कोई इंसान सही नहीं है।
हम्म।
कभी कुछ बोल देता कभी बोलता है जो हम मेरा गलत अफेयर चल रहा है कभी बोलता है जो नहीं टीचर बनी इसीलिए हमको छोड़ दी कभी बोल रहा है कि पेमेंट ज़्यादा इसलिए छोड़ दी। जब मेरी शादी हुई थी तभी भी तो मुझे पता था कि वो होमगार्ड है।
अच्छा जब अ, जानते थे कि मेरा पति शादी के समय से ही वो सनकी है, पागल है, तो उस समय आपने इस प्रकार क्यों नहीं कदम उठाया? शादी के नौ महीना बाद आप टीचर बन गए तब आप इस प्रकार क्यों कदम उठाया?
शादी के बाद हमको पता चला कि वो सनकी है।
हम्म,
उसके बाद बार बार फैमिली को बोला गया बार बार हम अपनी फैमिली को उनके फैमिली को बोले हैं समझाया गया। उसके बाद हम सितंबर में ही ले लिए डिसीज़न हम उनसे अलग रहने लगे हम उनके साथ नहीं रहने लगे।
हम्म।
उसके बाद मेरा एग्ज़ाम दिए है रिज़ल्ट आया उसके बाद। हम उनसे अलग पहले से ही रह रहे हैं अपने मायके में रह रहे हैं।
तो खर्च कौन जब आप बीपीएससी टीचर बने तो खर्च कौन? पति का यह भी कहना है कि हम अपने खर्च पे अपने बल पे यहाँ तक कि सारा कुछ जो है अपने बल पे ही हम उनको टीचर बनवाए हैं।
जब मेरी शादी फिक्स हुई थी उससे पहले से हम बीपीएससी क्लास कर रहे थे। बीपीएससी क्लास हम अजय सर के पास किए हुए हैं, वो अप्रैल में ही होती है। मेरी शादी फिक्स हुई मई में और जून में मेरी शादी हुई है। हम अपने मायके में ही थे। कौन सा खर्च वो किए मेरे पे, वो हमको बताए ना।
अच्छा आपका पति यह यह भी बोल रहे हैं कि चालीस हज़ार का अ, मतलब कि सोना का चैन जो है गला से छीन झपट कर लिए हैं पत्नी हमको पीटी है बुरे तरीके से।
ऐसा कुछ नहीं है, उल्टा वो मुझे पीटे हैं। वो बहुत ज़्यादा इतना हमको पीटे जो ना हमको सोया जा रहा, पीठ में चोट है, हाथ टूट गया, आंख में चोट है, आंख का दवाई चल रहा। हम उसको नहीं, वो हमको पीटे हैं। जहाँ तक रहा मोबाइल का बात, हम तो उसका मोबाइल जानते भी नहीं है। और ये सब झूठा इंजाम है, ऐसा कुछ नहीं, पूरा का पूरा झूठा इंजाम है।
पूरा झूठा है।
ये जो भी बोल रहा वो सारा झूठा है। मेरा फोन वो लिया है, मेरा फोन लिया, मेरे पर्स में पैसा था, पपलेश कुमार, पपलेश कुमार है और वो दामाद है डेनी कुमार, वो छीना है। मेरा मेरे हाथ स्कूटी का चाबी छीन रहा था, फिर भी हम जैसे तैसे भागे वहां से, अपने घर आए भाग के।
ये क्या नाम है आपका?
मेरा नाम अनुप्रिया है।
ये देख सकते हैं अनुप्रिया और अनु अनुप्रिया का जो है स्पष्ट तरीके से कहना है हम अपने पति के साथ नहीं रहना चाहते हैं हमें बहुत ज़्यादा प्रताड़ित करते हैं और कहीं ना कहीं सनकी है पागल है क्या सनकी है पागल है?
एकदम हम चाहते हैं कि मेरे ससुराल वाले, मेरे ससुर जी शिबू दास, मेरे भैंसुर राम लगन दास और राजू दास और डेनी कुमार, पपलेश कुमार और मेरी मेरी गोतनी पूनम देवी, सबके प्रति सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए। एक औरत को मार पीट करना, उसमें भी एक बार नहीं, बार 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 समाज में बैठक होने के बाद भी सुधार नहीं आना, तो उसके प्रति अब सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए।
अच्छा दहेज के लिए आप दहेज के लिए भी तंग करता था आपको?
बहुत ज़्यादा। उनका कहना है, मेरे हस्बैंड का कहना है, तुम्हारे फैमिली में सब कमा रहा, माँ बाप भाई बहन सब कमा रहा, उससे तुम पाँच लाख रुपया लो और तीन भाई है मेरे हस्बैंड, तीनों का घर बना दो, सीधा तीनों का घर बना दो। तुम्हारे अब सब मायके में तो सब कमा ही रहा ना, घर बना ही देगा तो क्या हो जाएगा।
अब जो है बाकी जितना भी अभी प्रक्रिया हुआ अब अपने पति के साथ नहीं रहना चाहते हैं।
इतना होने के बाद तो सर कैसे रहेंगे?
लेकिन आपका पति तो आपके साथ रहना चाहते हैं।
सर आप ही बताइए, एक सनकी आदमी के साथ कैसे रह सकते हैं?
चलिए माँ है माँ से बातचीत करने का हम प्रयास करेंगे क्या कुछ कहना चाहती है। बच्ची जो है इस प्रकार कहीं ना कहीं पति के द्वारा जैसा आप- आपकी बेटी बोल रही है पति के द्वारा यहाँ तक कि ससुराल वाले के द्वारा लगातार प्रताड़ित होते आ रही है क्या सही है क्या गलत है?
शादी के तीसरे दिन से इसको मारपीट करता था। लेकिन हम लोग को बताती थी लेकिन सोचते थे हम घरेलू मामला है क्या ये सब करेंगे। समझा बुझा देते थे फिर तीसरा दिन ऐसा ही करता। फिर फिर समझा बुझा देते थे फिर ऐसा ही करता था। लेकिन जब तंग हो गए इससे चल गया स्कूल पे इसको मारपीट किया जो दस आदमी को लेके जो हम उठा लेंगे ऐसे करेंगे वैसे करेंगे।
उसके बाद वहाँ से फिर फ़ोन की तो हम लोग गए इसको ले आए। उसके बाद ये फिर फिर तैयो तंग करने लगा तब गए हम।
अच्छा एक बात बताइए, जब आप शादी किए थे, आपसे मेरा पर्सनल सवाल रहेगा, आप जब शादी किए, शादी के तीसरे दिन ही आपकी बच्ची के साथ इस तरह से पिटाई किया, तो आप लोग एक्शन नहीं लिए कि भाई क्यों इस तरह से कोई भी अगर शादी
हाँ। हाँ एक्शन लिए घरे में मामला मतलब सब आदमी बैठ के उसको समझाए। दोनों सबको बैठा के दोनों दोनों को समझाए जो ऐसे होता है परिवार मामला है परिवार का तो ऐसे होता है। बहुत समझाए तो पैर उर पकड़ने लगा जो अब नहीं करेंगे हम ऐसा। फिर करने लगा फिर हम लोग समझाए फिर करने लगा। उसके बाद जब परेशान हो गए तब हम कोर्ट में गए। कोर्ट में गए तो बच,
अच्छा अभी आप लोग क्या चाहते हैं, क्या चाहते हैं?
अभी क्या चाहते हैं? इतना बेइज्जती के बाद हम मेरी बच्ची उसके साथ ज़िंदा नहीं रह सकती है।
उस घर में नहीं रह सकते, उस लड़के के साथ नहीं रह सकते।
वो घर में नहीं रह सकती नहीं रह सकती है। कैसे रहेगी? जब वो मार देगा तो हमको बेटी कोई दीजिएगा?
अच्छा जब आप शादी किए थे अ, मतलब कि उपहार में कुछ ले, लेन देन भी हुआ था क्या?
हाँ चार लाख रुपया दिए हैं उसको।
लेकिन लड़का तो बोल रहा है कि हम एक भी एक एक भी रुपया नहीं लिए।
चार लाख तो वो उसको को दिए हैं राजू दास को दिए हैं। चार लाख रुपया दिए हम दिखा देंगे स्टेटमेंट निकाल के दिए हैं जो।
चलिए पिता भाई है, भाई है, भाई से हम बातचीत करने का हम प्रयास करेंगे। अच्छा अच्छा, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम संजीव आनंद है। हम्म।
क्या हुआ है मामला, क्या सच्चाई है, क्या आपको लग रहा है इस मामला में, कहाँ तक आपकी बहन सही है, कहाँ तक आपके जीजा सही है?
अब वो तो हम शुरू से ही देख रहे हैं, हम तो शुरू से देख रहे हैं और आज तक देखते आ रहे हैं। वो लड़का नशा करता है बहुत ज़्यादा, दारू पीता है, शराब पीता है और पीता है शराब सब। तो हम देखे हैं क्या बार पीते हुए, तो हम हाँ तो अब हम बड़े हैं थोड़ा, तो हम साथ में बैठते नहीं थे उनके, छोटा था तो उतना हम थोड़ा साइड रहते थे।
आप इग्नोर कर देते थे।
लेकिन जब ये लोग हमको घर में नहीं बताता था कि मारपीट, कुछ दिन के बाद जब हमको पता चला तो उसको हम बुलाए, पटना आता था वो, शराब चेकिंग में जाता था, तो उससे मिले वहाँ पे, उसको समझाए बुझाए, तो बोला ठीक है अब ऐसा कुछ नहीं होगा भैया, गलती हो गया। एक से दो बार हम उसको समझाए, वो नहीं माना, बोला नहीं, फिर से मेरे को गाली गलौज करने लगा, धमकी दिया, बहुत कुछ किया। लेकिन लास्ट में जब ऐसा सिचुएशन आ गया कि मेरी बहन बोली कि अब हम नहीं रह सकते हैं, क्योंकि वो स्कूल पे पंद्रह आदमी को लेके चल गया इसको उठाने के लिए। एक दिन पहले मेरे पिताजी को धमकी दिया, कॉल रिकॉर्डिंग है कि कल तुम्हारे बेटी को हम वहाँ से उठा लेंगे, नहीं तो तुमको जो करना है कर लो। और सही में हम लोग को लगा कि फैमिली प्रॉब्लम मतलब है तो क्या जाएगा, हम लोग उतना एक्शन नहीं लिए, लेकिन सही में पंद्रह बीस आदमी को लेके वहाँ पहुँच गया। वहाँ का प्रिंसिपल, वहाँ का टीचर सब गवाही है। वहाँ पे हमने थाना में आवेदन भी दिया हुआ है। उसके बाद फिर फिर पंचायती हुआ, उसके पिताजी लोग आए, हम लोग भी बैठे, बातचीत हुआ, तो हम लोग बोले ठीक है चलिए, आपसे फिर से बात मतलब एक बार मौका दिया जाएगा आपको। लेकिन फिर से वो आया घर पे, अब एक दो दिन रहा, सब कुछ सही रहा, फिर से लेकिन मारपीट स्टार्ट कर दिया।
मतलब कि लगातार जो है कहीं ना कहीं दहेज को लेकर के
हाँ, वो पुलिस का थोड़ा होता है क्या, वो जो पुलिस विभाग में है, तो पुलिस विभाग में उसको अलगे power, Home guard वो तो अलगे पावर में है।
home guard home guard.
हम लोग को तो कुछ समझता ही नहीं है, हम लोग को तो कुछ समझता ही नहीं है कि आप लोग क्या हैं।
हैं? एक्साइज विभाग में हमको बोला कि आप अगर ज़्यादा उड़िएगा तो आपको हम दारू के साथ पकड़ा देंगे, आप मेरा क्या कर लीजिएगा।
आपको धमकी?
क्या नहीं धमकी दिया, बोला हम दारू के साथ आपको उठा लेंगे तो आप क्या कर लीजिएगा हमको, आप अपनी बहन को या नहीं तो हमको आप पाँच लाख रुपया दीजिए अभी। हाँ, तो हम बोले हम कहाँ से देंगे आपको पाँच लाख रुपया, जब शादी हो चुका है, सब कुछ हो चुका है, तो हम कहाँ से देंगे आपको पैसा। हम बोले आप शांत रहिए, जो भी है बातचीत होगा, लेकिन नहीं माना, गाली गलौज किया मेरे पिताजी से, बदतमीजी मेरी माँ से, मेरी बहन से, मेरी बहन। तो उसके बाद हमने डिवोर्स फाइल किया। डिवोर्स जो फाइल किया तो बीस तारीख को उसका डेट है कोर्ट में, उसी की वजह से ये सारा नौटंकी कर रहा है वो कि इसको रोक के कि तुम केस उठाओ, नहीं उठाएगी तो तुमको भाई को मारेंगे, तुमको मारेंगे, आपके सामने है सारा चीज़। उसको भी आप मिल के आए, देख के आए क्या मार लगा है, जिसको मार लगेगा वो ऐसे बैठा हुआ रहेगा, हैं, गंजी फाड़ के खुद से चला गया। बस ये सबकी बीस तारीख को हम लोग केस मतलब ना जाए, हम लोग उठा ले केस।
अच्छा अनुप्रिया जी अच्छा अनुप्रिया जी आपने डिवोर्स के लिए फ़ाइल फ़ाइल दर्ज किया है आपने?
हाँ, हम डिवोर्स के लिए फ़ाइल जब उसी का तारीख है बीस तारीख को उनको बुलाया गया कोर्ट में। इसी वजह से ये मारपीट किया। उनका कहना कि हम केस उठा
अच्छा आपको क्या लगता है जितने भी आरोप आप पे लगाए हैं वो सारा आपके अनुसार फर्जी है?
सारे के सारे फर्जी हैं, सारा का सारा झूठ है, इसमें एक परसेंट भी सच्चाई नहीं है।
हम आपको कॉल रिकॉर्डिंग तक सुना सकते हैं, आप सुनाइए।
कुछ भी सच नहीं है, बेबुनियाद है सारा।
हाँ कितना मारा है सो तो देखिए रहे हैं ना बेटी तो मेरी अकेले थी। इतना प्रूफ है जो वो प्रूफ कुछ दिखाया हम तो सब प्रूफ दिखाएँगे। ऐसा ऐसा वीडियो बना के भेजा है ना ऐसा ऐसा रिकॉर्डिंग है हम सब कुछ रखे हुए हैं सब कुछ दिखाएँगे। हाँ राजू कुमार है हाँ हाँ।
क्या क्या होता था?
जब मेरे हस्बैंड जो है ना, जब हम आपत्तिजनक वीडियो बनाते थे
आपके साथ एक पति अपने पत्नी के साथ आपत्तिजनक वीडियो कैसे बना सकता है?
और जब वह वही तो एक उनसे पूछा भी जाए ये चीज़ और जब उनसे बात करना छोड़ दिए तो वो हमको भेजते थे और बोलते थे तुमको हम बदनाम कर देंगे, ये वीडियो वायरल कर देंगे और वही कर रहे वो।
आपको कहीं ना कहीं एक बदनाम कर रहे हैं।
बदनाम कर रहे पूरी तरह से। मेरा आपत्तिजनक एक हस्बैंड वाइफ का कभी आपत्तिजनक वीडियो नहीं बनता और वो मेरा बनाते थे और हमको पता नहीं रहता था, बाद में मेरे पे व्हाट्सएप पे सेंड करते थे, देखो तुम।
ये तो कहीं ना कहीं शर्मिंदगी की भी हद हो गई भाई। चलिए।
कॉल रिकॉर्डिंग सुना देंगे सारा जो वो बोला है कि हम आपका बहन का वीडियो वायरल कर देंगे, ये कर देंगे, नहीं तो आप अपनी बहन को मेरे पास भेज दीजिए। और उसका कहने का मतलब ये सोच है उसका कि आपने जो शादी कर दिया है तो आप लड़की को भूल जाइए। हमको बोला है ये कि आप शादी कर दिए ना तो आपका काम खत्म हो गया है। और कैसे आप ही बताइए कि हम कैसे छोड़ दें अपनी बहन को, कैसे छोड़ दे? उसका कहना है कि तुम शादी करके लड़की को भूल जाओ, हम क्या करेंगे, वो मेरी वाइफ है। ऐसे होता है, बताइए आप ही।
हालाँकि मैं पुलिस प्रशासन से मैं नम्र निवेदन करना चाहता हूँ, आखिर मामला क्या है, क्या सच्चाई है, इनकी जाँच करें, क्या आ, कौन दोषी है कौन निर्दोष है।
हालांकि आप लोग क्या सोचते हैं? अच्छा पिताजी कहाँ गए? ये सारा सबूत है आ, मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ। ये सारा सबूत है आप देख सकते हैं। ये आवेदन है।
कोर्ट में किए हुए हैं ये बीस तारीख को इसी का जाँच है।
कोर्ट में जो है हाँ और यह भी
ये हम चिड़ैया में ये जो ये हम चिड़ैया टावर में दिए थे आवेदन जो स्कूल पे गया था धमकी दे के उठाने के लिए पंद्रह बीस आदमी तो उसमें ये हम दिए थे आवेदन वहाँ भी दिया हुआ है। ये बैक ड्यूज में है। और ये आवेदन हम कल दिए हैं जो इसके साथ रोड पे मारपीट किया गया ये सब इसका फ़ोन नहीं नौ तारीख को सॉरी सॉरी नौ तारीख को शाम में स्कूल से आने के टाइम में क्रम में कहरा मोड़ पे इसके साथ मारपीट किया गया।
कल रोड पे मारपीट
हम यहाँ थे नहीं हम पटना में रहते हैं लेकिन मेरा भी नाम दिया गया है कि हम भी मारपीट में थे। तो उससे पूछा जाए कि हम कैसे थे नहीं थे उसको सबूत दे सब चीज़ का हम तो सबूत देने के लिए तैयार हैं।
हालांकि आप लोग क्या सोचते हैं इस पति पत्नी के बारे में और मैं पुलिस प्रशासन से और मैं जिलाधिकारी से मैं नम्र निवेदन करना चाहता हूँ मामला की जांच किया जाए आखिर कहाँ तक क्या सच्चाई है कौन झूठ है कौन सच है। आप देख रहे हैं Pramukh Bharat रविकांत शर्मा के साथ मैं आपसे विदा लेता हूँ तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।